Hello viewers, welcome to Kusum's kitchen. मैं हूं वंदना और आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूं बेसन की barfi की recipe. बेसन की barfi जो होती है वो थोड़ी सी ट्रिकी होती है, आ, कभी हार्ड हो जाती है, कभी ये सॉफ्ट रह जाती है और कभी कभी ये प्रॉपरली जम भी नहीं पाती है। तो चलिए आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही आसान सी barfi जिसे बना सकते हैं आप बहुत इजीली घर पर। और इसे बनाने के लिए आपको बेसन को भूनने की ज़रूरत नहीं है, बहुत इजीली बहुत कम टाइम में ये बेसन की barfi बन करके रेडी हो जाती है। तो जब भी कभी आप नेक्स्ट टाइम बेसन की barfi बनाएं, मेरी recipe को ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। recipe पसंद आए तो लाइक करते हुए जाइएगा, बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं बेसन की barfi बनाना। बेसन की ये barfi बनाने के लिए हमें चाहिए वन कप शुगर और उसी कप से हमने इसमें हाफ कप पानी ऐड कर दिया है। मीडियम फ्लेम पर हम इसे बॉईल करेंगे और इसका बनाएंगे वन स्ट्रिंग का शुगर सायरप, यानी कि एक तार का चाशनी। फ्लेम को हमने मीडियम रखा हुआ है और मेजरिंग के लिए आप कोई भी छोटा या बड़ा एक कप डिसाइड कर लें और उसी से हम सारी चीज़ें मेज़र करेंगे। तो आप देख सकते हैं जो चाशनी है उसमें बॉईल आने लगे हैं। अब हम इसमें इसका तार चेक करेंगे। तो तार चेक करने के लिए अपने हाथों में इस तरह से थोड़ा सा शुगर सिरप ले लें, बहुत गर्म होता है, थोड़ा ध्यान से। और आप देख सकते हैं इसमें जब मैं इसे फिंगर और थंब से दबा करके खींचती हूँ तो वन स्ट्रिंग दिख रहा है। इसका मतलब हमारा शुगर सिरप बिल्कुल परफेक्टली रेडी है। अब सेम मेजरिंग कप से हमने एक कप बेसन और चिकपी फ्लावर ले लिया है और हम धीरे धीरे इसके अंदर शुगर सिरप के अंदर ये चिकपी फ्लावर ऐड करना शुरू करेंगे। कंटिन्यू आप चलाते रहें, एक साथ हमें सारा नहीं डालना है। धीरे धीरे से हम इसमें इसे डालेंगे और स्पेचुला से मिक्स करते जाएंगे। अगर आप बेसन को या चिकपी फ्लावर को स्ट्रेनर में डाल करके छान लेंगे तो उसमें लम्स नहीं रहेंगे, जैसा कि मैंने यहाँ पर नहीं छाना था तो इसमें कुछ लम्स दिख रहे हैं। तो स्पेचुला से हम इसे दबा देंगे, बहुत ईजीली इसमें मिक्स हो जाते हैं, तो आपको घबराने की ज़रा भी ज़रूरत नहीं। सेम मेजरिंग कप से मैंने एक कप घी ले लिया है। अब हम इस घी में से एक एक दो दो स्पून धीरे धीरे इस मिक्सचर के अंदर डालना शुरू करेंगे और इसे इस तरह चलाते जाएंगे। ग्रेजुअली हमें सारा घी इसके अंदर डालते हुए मिक्स कर देना है जब तक कि ये थोड़ा सा फूल जाए, क्वांटिटी इसकी डबल हो जाए, इसमें बबल्स आने लगेंगे और इसका कलर हल्का सा ब्राउनिश हो जाएगा। हमें पूरी तरह से ब्राउन नहीं करना है इसका कलर, पर ब्राउनिश हो जाएगा और ये पेन को छोड़ चुका होगा, तब तक हम इसे कुक करेंगे। आप देख सकते हैं साइड से इसने पेन को छोड़ना शुरू कर दिया है।
बाकी का जो घी है वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे, हमें घी को बचाना नहीं है। और आप देख सकते हैं मिक्सचर जो है उसने पेन छोड़ना शुरू कर दिया है, ये थिक भी होने लगा है और इसमें बबल्स बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। ये जो बबल्स हैं ये इसे लाइट बनाएंगे और इसे फूलने में हेल्प करेंगे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको इसे कंटिन्यू चलाना है, अदरवाइज़ ये नीचे स्टिक हो जाएगा और जल भी सकता है। साइड्स में से ये थिक होने लगा है। एक वाइट सा आपको लेयर दिख रहा होगा जो रिंग बना रहा है, वो है इसके बबल्स जो इसमें धीरे धीरे से आ रहे हैं और इसके अंदर हवा जो भर जाती है वो भरने से ये फूलने लगता है। बाकी का जो घी है वो भी मैं इसके अंदर ऐड कर चुकी हूँ। इसे मैं थोड़ा सा क्लोज़अप लेकर के आपको दिखाती हूँ किस तरह से साइड में से वाइट होकर के एक रिंग बन जाता है जो इसके अंदर हवा भरने में हेल्प करता है, जिससे हमारी जो barfi है वो एकदम फ्लफ़ी और एकदम अच्छे से टेक्सचर में आएगी। ये देखिए साइड में से ये वाइट होने लगा है और बबल्स इसके बढ़ते जा रहे हैं और पेन अच्छे से साइड से क्लीन होने लग गया है। जब भी आपको मीठा खाने का मन करे आप इस recipe को बना करके ट्राई कर लें। दस मिनट के अंदर आपकी ये बहुत मज़ेदार सी और बहुत अमेजिंग सी barfi बन करके रेडी हो जाएगी। इसका क्वांटिटी ऑलमोस्ट डबल हो चुका है, फूल गया है अच्छे से। नेक्स्ट टाइम जब भी आपका barfi खाने का मन करे, कुछ भी मीठा खाने का मन करे, तो ये barfi ट्राई कर लेना, आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। और इसे बनाना इतना इजी और क्विक है कि इसे कोई भी ट्राई कर सकता है और कोई भी बना भी सकता है। लास्ट जो अभी हम इसमें डालने वाले हैं वो है वन फोर्थ स्पून ऑफ इलायची पाउडर और कार्डमम पाउडर, जो इसके टेस्ट को बढ़ा भी देता है और डाइजेशन के लिए भी इलायची बहुत ही अच्छा होता है। मिलाने के बाद आप देख सकते हैं इसका कलर हल्का सा गोल्डन हो गया है, हल्का सा इसमें कलर आ गया है, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है और ये थिक भी अच्छे से हो गया है।
फूल चुका है और इसने साइड्स को छोड़ दिया है। गैस को मैं बंद कर दूंगी और इसे इमीडिएटली यहाँ एक खाली टिन है मेरे पास स्वीट्स का, उसके ऊपर लगा दिया मैंने पार्चमेंट पेपर और बटर पेपर और फटाफट से इसके ऊपर हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा हो जाता है। तो इसे थोड़ा सा क्विक करें। ट्रांसफ़र करने के बाद मैं इसे टेन मिनट के लिए एज इट इज़ छोड़ दूँगी और उसके बाद जैसे ये थोड़ा सा नॉर्मल हो जाता है, थोड़ा सा ठंडा होने लगता है, हम इसके ऊपर मार्क्स लगा देंगे जिस साइज़ के पीसेस में आपको कट करना है। तो मैं नाइफ से इसे लंबे लंबे पीसेस में कट करने के लिए मार्क्स लगा रही हूँ। और मार्क्स लगाने के बाद मैं इसे फिर से ऐसे ही छोड़ दूँगी, जब तक कि ये पूरी तरह से ठंडा नहीं हो जाता मैं इसे बाहर नहीं निकालूंगी। तो आप देख सकते हैं मैंने इसके ऊपर कुछ इस तरह से लंबे मार्क्स लगा के छोड़ दिए हैं और थोड़ी देर के बाद जब ये ठंडा हो गया है मैंने इसे बाहर निकाल लिया है और इसे एयर टाइट कंटेनर में डालकर कम से कम थर्टी डेज़ तक यानी कि वन मंथ तक आप एंजॉय कर सकते हैं। बहुत रिच और बहुत ही डिलीशियस सी barfi है, बहुत टेस्टी है। आप भी ट्राई करें, आपको पसंद आएगी। फ्रेंड्स, आप सभी से एक स्पेशल रिक्वेस्ट है, कई बार हम घर में खाना बनाते हैं और खाना बच जाता है, बाद में वो खाना हम डस्टबिन में डिस्पोज कर देते हैं। प्लीज़ कभी भी ऐसा ना करें, हमेशा अपने आसपास उन लोगों को देखें जिन्हें उस खाने की ज़रूरत है, वो खाना उन तक ज़रूर पहुँचाएँ। Thanks for watching my video.